अब हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि शहर शहर आउनलाइन ठगी के मायाजाल से आपको साफधान करने वाली यह ओर रिपोर्ट है जिस रिपोर्ट को देखने के बाद आप यह समझ पाएंगे कि आउनलाइन फ्राउट का कितना बड़ा कारोबार चल रहा है देखिए रिप यह हैं कोलकाता के रिशब घोष फूड डिलिवरी एप से इन्होंने दो दिन पहले खाने का ओडर दिया पेमेंट आउनलाइन किया लेकिन खाना नहीं आया इसके बाद इन्होंने फूड डिलिवरी एप के हेल्प लाइन नमबर पर फोन किया जवाब मिला कि उन्हें एक लिंक भीजा जाएगा और उस लिंक को क्लिक करते ही आपका पैसा आपके अकाउंट में वापस आजाएग ये वही लिंक है जिस पर रिशब ने अपने पैसे वापस लेने के लिए क्लिक किया था पैसा तो नहीं आया उल्टे पांच मिनट के अंदर इनके बैंक खाते से दस-दस हजार उपए निकलने का SMS मोबाइल पर आने लगा रिशब को पता चल चुका था कि वो ऑनलाइन के श्रिकार हो गए पुलिस में श्रिकायत की है लेकिन पैसे कब वापस आएंगे भरोसा कोई नहीं दे रहा रिशब जैसे हजारों लोग हर साल इसी तरहां ऑनलाइन ठगी के श्रिकार हो रहे है ऐसे में आपको साइबर ठगी के धंदे का काला सच आंकणों में जानना बेहत जरूरी है ऑनलाइन ठगी के 1191 केस 2015-16 में दर्ज हुए जबकि 1372 केस 2016-17 में 2069 केस 2017-18 में और 1866 केस 2018-19 में दर्ज किये गए ATM कार्ड, debit कार्ड, credit कार्ड और internet banking के जरिये होने वाली ठगी के मामलों का भी नंबर गेम जान लीजिए एक लाग से ज़्यादा की ऑनलाइन ठगी के पिछले 3 साल में 5297 केस सामने आये हैं इसमें 223.23 करोड रुपए की ठगी लोगों के साथ हुई जबकि एक लाग से कम की ऑनलाइन ठगी के पिछले 2 साल में 83,170 मामले सामने आये हैं और 137.47 करोड रुपए का चुना लोगों को लगा है ऐसे में आपको ये जानना बेहत जरूरी है कि ऑनलाइन ठगी का शिकार हो जाएं तो क्या करें सबसे पहले नजदी की थाने या फिर साइबर थाने में शिकायत करें साइबर क्राइम हेल्प लाइन नंबर 155-260 पर कॉल करें राज्यों के साइबर नोडल अधिकारी से संपर्क करें साइबर क्राइम.gov.in पर शिकायत करें ब्यूरो रेपोर्ट जी मीडिया करें